हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करते हैं सेकंड टाइप की प्रॉब्लम। एक टाइप की प्रॉब्लम हम सोल्व कर चुके हैं जहाँ पे हमें नंबर्स को या ऐड करने की आवश्यकता पड़ी थी, राइट। आज हम देखते हैं वो प्रॉब्लम्स जिनमें हमें, चलो अच्छा, जैसे ही मैं इक्वेशन पढ़ूँगा तो आपको बताना है कि हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करनी है या डिवाइड करना है। देखते हैं आपको इक्वेशन पढ़ने से पता चलता है या नहीं, या मल्टीप्लाई या डिवाइड के अलावा कुछ और भी करना है। ओके, सबसे पहला है कि पॉपुलेशन ऑफ ए टाउन, किसी शहर की जो पॉपुलेशन है is that इतनी है, and the number of male is that, और ये जो है ये क्या है उस शहर में नंबर ऑफ मेल यानी कि आदमी इतने हैं, टोटल पॉपुलेशन इतनी है। Find the number of female, तो आपको नंबर ऑफ फीमेल निकालने हैं। तो कैसे निकालोगे, क्या करोगे, एडिशन से तो नहीं होगा, सब्ट्रैक्शन बिल्कुल। तो हमें क्या करना है, टोटल में से मेल सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, फीमेल। लेकिन लिखेंगे कैसे, यहाँ पर हम लिखेंगे total population of town is equal to this one, and उसके बाद क्या दे रखा है आपको, नंबर ऑफ मे, मेल, तो नंबर ऑफ मेल कितने हैं, this one. तो नंबर ऑफ फीमेल आपको निकालना है। क्या करेंगे हम, सब्ट्रैक्शन कर देंगे। क्यों करेंगे सब्ट्रैक्शन, क्योंकि टोटल भी हमें पता है और आदमी कितने हैं ये भी पता है। बताना ये है कि वहाँ पे औरतों की संख्या कितनी थी, तो टोटल में से आदमियों की संख्या माइनस कर देंगे तो लेडीज़ या फीमेल ही बचेंगे ना, तो वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो आप यहाँ पे इनको सब्ट्रैक्ट कर दो। क्लियर। डिजिट के नीचे डिजिट लिखोगे तो सब्ट्रैक्ट करने में आपको आसानी हो जाएगी, तो इसलिए थोड़ा ओपनली लिख, खुला खुला लिख लिया करो, ठीक है। डिजिट्स को सब्ट्रैक्शन आप कर लोगे। क्लियर। <clears throat> तो इस टाइप के क्वेश्चंस हैं आज के हमारे, बट स्टेटमेंट क्या बनने वाली है थोड़ा ध्यान से देखो और फिर आपको बनानी है स्टेटमेंट्स, ठीक है। इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन मिल सकते हैं, ज़रूरी नहीं यही क्वेश्चन मिलेंगे, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है।
उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन सोल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू जो है हमारा <clears throat> कि क्या है, by how much. How much क्या होता है, कितना, क्वांटिटी। बाई how much कितने से, 456, 456 जो है लार्जर, लार्ज क्या होता है, बड़ा, लार्जर यानी कि कितने से बड़ा है, देन 350 यानी कि 350 से कितना ज़्यादा बड़ा है, कौन, 456। तो क्या करोगे ये पता लगाने के लिए कि ये इस नंबर से कितना बड़ा है, सिंपल क्या करेंगे हम, सब्ट्रैक्शन। क्यों? अच्छा आप दूसरा, अ, सिंपल क्वेश्चन देखिए एक, कि अगर आपसे पूछा जाए कि भाई, अ, 12 जो है वो 10 से कितना बड़ा है, 12 10 से कितना बड़ा है, 2 बड़ा है ना। कैसे पता चला, बड़े नंबर में से छोटे वाला सब्ट्रैक्ट कर दिया। क्लियर। तो यहाँ पर आपको जो सेकंड क्वेश्चन है वहाँ पर आपको क्या, अ, लिखना है, अ, लिखना कुछ नहीं, इसमें सीधा आप सब्ट्रैक्शन करोगे और उसके बाद लिख दोगे। जैसे कि सब्ट्रैक्ट, अ, यहाँ पर आप क्या करोगे, 456 माइनस 350 डिवाइड बाई, अ, सॉरी माइनस किया तो कितना आएगा आपका, 601, तो 106 आ गया, यानी कि 106। तो आप बोल दोगे सो 456 is is larger than किससे, 350 बाई कितना बड़ा है, 106। 456 जो है वो बड़ा है किससे, 350 से, बाई कितने से बड़ा है, 106। उसी टाइप से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वहाँ पर क्या पूछा गया है कि by how much that is smaller than 10 lakh. तो इसका मतलब क्या है, क्या है बाई how much, कितने से या कितना, 50,076, 50,076 जो है इज स्मॉलर, स्मॉलर यानी कि छोटा है, भाई कितना छोटा है, कौन, ये नंबर, देन से किससे, 10 लाख से। तो यहाँ पे तो ये पूछा गया था कि ये इससे कितना बड़ा है, तो इसमें यानी कि बड़ा यहाँ पर कौन सा था, ये वाला था, कितना बड़ा है ये पूछा था, तो बड़े में से छोटा हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया। यहाँ पर भी क्या है, ये नंबर पूछा है कि ये by how much this is smaller, smaller यानी कि छोटा है, कितना छोटा है, देन से किससे, टेन लैख से। तो आपको क्या करना है, टेन लाख में से इसको हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, जो आंसर आएगा वही हमारा क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्शन के बाद फाइनल आंसर हो जाएगा। तो हम लिख देंगे कि दैट, शुरू में ये लिखेंगे is smaller than ten lakh, यहाँ से लेकर के ये सारी line as it is by फिर जितना आपका आंसर आया था वो वाला, ठीक है, हो गया, आसान है ना, हो जाएगा सिंपल बिल्कुल। उसके बाद नेक्स्ट जो है, इस टाइप के सम बहुत आसान होते हैं। देखिए आपकी क्या है, the sum of two integer या फिर टू नंबर is that. दो नंबर का सम आपको दे रखा है। ये सम क्या होता है, जब हम दोनों नंबर को क्या करते हैं, ऐड करने के बाद जो हमें मिलता है उसको हम सम बोलते हैं। तो this sum of two number is this, आपको सम दे रखा है एंड और one of them is that, और उनमें से एक नंबर भी बता रखा है, फाइंड the other number, तो आपको दूसरा नंबर निकालना है। तो हम सिंपल क्या करेंगे इसके लिए, सबसे पहले आप लिखोगे, दो नंबर की बात हो रही है, आपको एक नंबर पता है तो दो एक नंबर आपको मानना पड़ेगा, दूसरा जो आपको निकालना है वो आपको मानना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या लिखोगे आप, given number is, given number is, क्या दे रखा है आपको, this one eight nine four three five seven nine, और सेकंड नंबर आपको पता नहीं है, अदर नंबर या सेकंड नंबर वो आपको निकालना है। तो मान लीजिए कि लेट, लेट का मतलब होता है मानना, ये ऐसे नहीं करना, ये वैसे बताने के लिए कि लेट का मतलब क्या होता है, मानना। लेट द अदर नंबर, भाई दूसरा जो नंबर है वो मान लिया हमने, क्या मान लिया, एक्स, ठीक है। अब क्या दे रखा है आपको, सम दे रखा है, तो अब आपको सम दे रखा है तो sum of the two number, sum of the two numbers, दोनों नंबर्स का सम कितना दे रखा है आपको, ये रहा आपका sum two four three five twenty four lakh thirty five thousand eight hundred ninety six, ठीक है। तो स-, अब यहाँ पर आप It implies का साइन लगाएँगे, इसको क्या बोलते हैं, it implies. और ये क्यों लगाएँगे, क्योंकि जहाँ पर इक्वल टू का साइन ऑलरेडी आ जाए तो वहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर ही क्या लग जाता है आपका, it implies का साइन लग जाता है। हम यहाँ पर भी इक्वल टू और यहाँ पर भी इक्वल टू नहीं लगा सकते, एक ही लाइन में दो बार इक्वल टू नहीं लगाना है। तो इसका मतलब क्या हो गया, sum of the two in number, दो नंबर का सम, दोनों नंबर क्या है, एक तो ये है और दूसरा ये है। तो कर लो आप x plus eight eighty nine, sorry eight lakh ninety four thousand three hundred fifty nine, ये किसके इक्वल है, ये आपको दे रखा है। क्या किया हमने, कुछ भी नहीं किया। देखिए सबसे पहले जो पहला नंबर दे रखा था वो लिख लिया, उसके बाद दूसरा नंबर जो हमें निकालना है उसको लेट कर लिया, यानी कि मान लिया कि वो क्या है, एक्स है। फिर क्या दे रखा है आपको, sum of the two number, ये भी आपको दे रखा है तो वो भी हमने लिख लिया। अब दो नंबर का जोड़ कैसे करेंगे, इसी तरीके से लिखते हैं ना भाई, पहला प्लस सेकंड, आगे पीछे लिख सकते हो इसको, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसके बाद क्या आ गया आपका, ये आ गया। तो हमें निकालना क्या है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ पर इम्प्लाइज रहेगा साथ में, एक्स की निकालनी है तो एक्स को यहीं पर रखेंगे, बाकी वाले नंबर को दूसरी साइड ले जाएँगे, तो क्या हो जाएगा, माइनस कितना, ये वाला। क्यों माइनस में क्यों, क्योंकि इस साइड इक्वल टू के एक साइड से दूसरी साइड जब कोई भी नंबर जाता है तो उसका साइन चेंज हो जाता है। अगर प्लस में है तो वो दूसरी साइड जाके माइनस में हो जाएगा, इधर माइनस में था तो दूसरी साइड जाकर प्लस में, या फिर उसी तरीके से इधर डिवाइड में है तो उधर जाके मल्टीप्लाई में, और इधर मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके डिवाइड में। ये आपको ध्यान रखने हैं। तो यहाँ पर ये देखिएगा, ये वाला जो नंबर था किसमें था, प्लस में था, तो उस साइड जाके माइनस में, और जो पहले वहाँ पर है वो वाला ऐसे कैसे रहेगा, उसका साइन चेंज नहीं करना, जो नंबर दूसरी साइड लेके जा रहे हैं उसका साइन चेंज हो रहा है, तो ये माइनस हो जाएगा, और माइनस करके जो आपका आंसर आएगा वही आपका क्या हो जाएगा, सेकंड नंबर या अदर इंटीजर जो आपको चाहिए था वो आपका आंसर मिल जाएगा आपको। क्लियर? तो इस टाइप के क्वेश्चन में आप given number and the other number ये लिखा है, आप ये भी लिख सकते हो कि फर्स्ट नंबर, इसको फर्स्ट नंबर मान लो, दूसरे को सेकंड नंबर मान लो, let, let the second number, फिर sum of the two number, उसके बाद एज it is ऐसे कैसे, तो वो आपकी मर्जी है। ठीक है, सिंपल क्या करना है, पहला नंबर लिखा, दूसरे को, दूसरे को मान लिया, या फिर आप पहले को मान लो दूसरे को लिख लो, कोई इशू नहीं है।
<clears throat> फिर सम ऑफ द नंबर, जो सम दे रखा था, अब सम के नीचे दोनों का सम करके दिखा दूँ, मतलब सम तो नहीं हो सकता, एक्स में तो ये इंटीजर ऐड नहीं हो सकता क्योंकि एक्स की वैल्यू हमें नहीं पता है, तो अब ये दूसरी साइड जाएगा, वहाँ से माइनस होकर के हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। आप माइनस यहाँ पर करके दिखाओगे फेयर कॉपी में भी साइड में, ठीक है। अगर माइनस मल्टीप्लिकेशन या किसी भी चीज़ की आवश्यकता पड़ती है तो सम के साइड में फेयर कॉपी में आप करके दिखाने हैं आपको, क्लियर। उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव कि क्या है, a man had that twenty crore with him. एक आदमी के पास ट्वेंटी करोड़ रुपीज़ हैं। ही स्पेंट, और उन्होंने स्पेंट यानी कि खर्च कर दिए, स्पेंट का मतलब क्या है कि खर्च कर दिए। कितने rupees, eleven crore thirty nine lakh fifty seven thousand three hundred forty eight, इतने रुपए उन्होंने खर्च कर दिए। कहाँ पे, ऑन बाइंग ए बिल्डिंग, किसी बिल्डिंग को खरीदने में। How much money is left with him, तो अब क्या है कि इतने रुपए तो उसके पास थे और इतने उसने खर्च कर दिए। How much, how much यानी कि कितना, मनी पैसा, is left बचा है, विद हिम उसके साथ, लेफ्ट मीन्स बचा है यहाँ पर। तो भाई ट्वेंटी करोड़ थे, ग्यारह करोड़ उनतालीस लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ अड़तालीस उन्होंने खर्च कर दिए। तो आपको बताना है कि अब उसके पास कितने रुपए बचे। तो क्या करोगे, सब्ट्रैक्शन, क्योंकि सिंपल सी बात है, मान लीजिए आपके पास दस रुपये हैं और आप दुकान पे गए, पाँच रुपए की कोई भी वस्तु लेकर के वहाँ से आ गए या कोई पेन लेकर के आ गए, तो आपके पास कितने बचेंगे, पाँच ही बचेंगे ना। कैसे बच, आ, पता चलता है, सब्ट्रैक्ट करने से, क्लियर। सो और लेकिन इसको लिखेंगे कैसे, कैसे लिखेंगे इसको कि टोटल अमाउंट ऑफ, ऑफ लिखने की आवश्यकता नहीं है, total amount a man had, एक व्यक्ति के पास टोटल अमाउंट कितनी थी, ट्वेंटी करोड़ रुपीज़। यूनिट आप साथ में लिखोगे, बिल्कुल ज़रूरी होता है, रुपीज़ है या जो भी ऑब्जेक्ट होती हैं जो भी है। ही स्पेंट, क्या किया उसने, खर्च कर दिया। ही स्पेंट ऑन किस पे, बाइंग ए बिल्डिंग, एक बिल्डिंग खरीदने में उन्होंने खर्च कर दिया कितना, थर्टीन करोड़, वेट कितना था वो, नॉट थर्टीन, इलेवन था वहाँ पे हमारा, कि eleven crore thirty nine lakh fifty seven thousand three hundred forty eight. So अमाउंट लेफ्ट कितना हो जाएगा भाई, कितना बचा उसके पास, क्या कर दो सब्ट्रैक्शन। यहीं पे अगर डिजिट के नीचे डिजिट लिखोगे आप तो उसका आपका फ़ायदा हो जाएगा कि आपको सब्ट्रैक्शन वहीं पे हो जाएगी। अगर डिजिट के नीचे डिजिट आपने सही नहीं लिखा है तो फिर आपको अलग से सब्ट्रैक्ट करके दिखाना पड़ेगा, तो वो आपकी मर्जी है। बट डिजिट के नीचे डिजिट ध्यान रहे, ऐसा नहीं है कि ना तो डिजिट के नीचे डिजिट है और स-, ना ही आप अलग से कर रहे हो और यहीं पे कर रहे हो, तो फिर वहाँ पे कैलकुलेशन एरर हो सकती है, ठीक है। सो सब्ट्रैक्ट करके जो भी आंसर आएगा तो वही उतना ही पैसा उसके पास क्या हो जाएगा, बचा है। यहाँ पे भी आप रुपीज़ लिखोगे। सो that's it, आज के लिए इतना ही। तो सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन, यानी कि सब्ट्रैक्शन कब होती है, जब मान लो कि आपको कुछ टोटल बताया गया है किसी भी चीज़ का और उसमें से कुछ क्वांटिटी आपको किसी, अ, या किस, अ, किसी भी चीज़ के नंबर्स आपको बता दिए हैं और जो बचे हुए नंबर्स पूछे गए हैं या बचे हुए पैसे पूछे गए हैं, तो उस केस में, या फिर मतलब कि आपको पता है अभी टोटल दे रखा है और टोटल में से कुछ अन्य चीज़ें दे रखी है जो बच गई उसकी संख्या पूछी है, तो उस केस में आप क्या करोगे, सब्ट्रैक्शन। क्लियर? आज के लिए इतना ही। बाय बाय बच्चों। सब्ट्रैक्शन से जुड़े कुछ और सम भी रहते हैं, वो हम एक्सरसाइज के लास्ट में करेंगे। अभी ये सिंपल वाले हैं तो आपको ये बस स्टेटमेंट बनाने पे थोड़ा ध्यान देना है। राइटिंग साफ़ होनी चाहिए, पेन का यूज़ कर रहे हो फर्स्ट टाइम तो हो सकता है थोड़ी सी शुरू में प्रॉब्लम आए, बट राइटिंग आपको साफ़ करनी है और स्टेटमेंट बिल्कुल अच्छे से बनानी है आपको। ये जो एक अब आप ज़रूरी नहीं है जो मैं लिखता हूँ वही लिखोगे, बट किसी की हेल्प नहीं लोगे, ये श्योर कर लो कि लिखोगे खुद और थोड़ा सा टाइम दोगे आप सोचने के लिए खुद को कि हाँ इसकी क्या स्टेटमेंट बन सकती है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई भी लाइन क्वेश्चन में से उठाई और लिख दे। क्वेश्चन को समझो, देखो उसको, दो मिनट तक उसके बारे में सोचो, फिर लिखें। साथ में आपको ये पता चल जाएगा कि वहाँ पे एडिशन करनी है, सब्ट्रैक्शन करनी है या मल्टीप्लिकेशन करनी है। सबसे आसान तरीका क्या होता है कि जो भी वैल्यूज़ वहाँ पे दी गई है उनको एक मिनट के लिए भूल जाओ, वहाँ पे कोई बिल्कुल सिंपल सिंपल वैल्यू रख लो। जैसे कि अब ये क्वेश्चन को भूल जाओ, यहाँ पे आप ये सोच सकते हो कि a man had ten rupees, भाई एक आदमी के पास दस रुपये है, he spent three rupees on a pen, तो तीन रुपीज़ उसने ऑन बाइंग अ पेन, एक कोई पेन खरीदने में लगा दिए। How much money he left with, him. तो भाई उसके साथ अब कितना, उसके पास अब कितना पैसा बचा? भाई पहले कितने थे? दस रुपये थे। क्या किया उसने? तीन रुपये का पेन खरीद लिया। तो अब कितना बचा आपको? वो तो बगैर मतलब सब्ट्रैक्ट किए भी एकदम से दिमाग में आएगा कि सात रुपये बचे हैं, सेवन रुपीज़ बचे हैं। तो लेकिन सोचना है ना कि टेन और थ्री आपको पता था, सेवन कहाँ से आ गया? इसका मतलब सब्ट्रैक्ट किया है, तो इसका मतलब इस क्वेश्चन में भी क्या हो जाएगा? सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। ठीक है, ओके बच्चों, बाय बाय, कल मिलते हैं।